चंद्रायान तीन मिशन के विक्रम लैंडर और प्रग्यान रोवर स्लीप मोड में चले गए हैं। सोमवार सुबह इसरों ने बताया की लैंडर ने किक स्टॉट की प्रक्रिया पूरी की। इसके तहट लैंडर ने एक जंप टेस्ट करते हुए दोबारा चंद्र सता पर उतरा। इससे पहले रविवार को रोवर स्लीप मोड में चला गया था। चंद्रायान तीन चांद की सता पर अपने मिशन पर है। इस बीच भारती अंतरिक शनुसंधान संगर्थन इसरों ने सोमवार सुबह बताया कि विक्रम लैंडर ने किक स्टॉट की प्रक्रिया पूरी की। इसके तहट लैंडर ने एक जंप टेस्ट करते हुए दोबारा चंद्र सता पर लैंडिंग की। इससे पहले इसरों ने बताया था कि रोवर, प्रग्यान अपना काम पूरा कर स्लीप मोड में चला गया। आखिर विक्रम लैंडर में हुई किक स्टॉट की प्रक्रिया क्या है। इसका महत्वर क्या है? रोवर, प्रग्यान्ट की क्या स्थिती है? इसके स्लीप मोड में जाने का क्या अर्थ है? आईए समझते हैं. सोमवार को एक एक्स पोस्ट में इस्रो ने जानकारी दी की विक्रम फिर से चंद्रमा पर सौफ्ट लैंड हुआ. विक्रम लैंडर ने अब भग 40 सेमी उपर उठाया और फिर 30 से 40 सेमी की दूरी पर सुरक्षित रूप से उतर गया. इस प्रक्रिया को एजेंसी ने किक्स टॉट बताया है. राष्ट्रिय अंतरिक्ष एजेंसी ने किक्स टॉट प्रक्रिया के महत्वर के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि यह भविश में चांद की सता से सैंपल भेजने में सहायक होगी. इसके साथ ही इसरो ने बताया कि किक्स टॉट से मानव मिशनों को भी मदद मिलेगी. एजेंसी ने आगे बताया कि पेलोड अब बंद कर दिये गए हैं. वहीं लैंडर रिसीवर चालू रखे गए हैं. एक बार सौर उर्जा और बैटरी खत्म होने पर विक्रम प्रग्यान के बगल में सोएगा. इसरो के मताबिक 22 सितंबर के आसपास उनके जागने की उमीद है. अंतरिक्ष एजेंसी ने बताया था कि रोवर ने अपना काम पूरा कर लिया है और इसे अब सुरक्षित रूप से पाक किया गया है. प्रग्यान को स्लीप मोड में सेट किया गया है. इससे के मताबिक रोवर को सुलाने की प्रक्रिया इसलिए की गई क्योंकि चंद्रमा पर अब रात हो गई है. इससे पहले चांद की सतह पर घूमते हुए रोवर ने चांद के दक्षनी ध्रूप पर एक पदबुद घटना को रिकॉर्ड किया। इसे एक प्राकृतिक घटना माना जा रहा है और इस रो इस घटना के स्त्रोत के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहा है। इसे ने आगे ये भी बताया है कि असाइन्मेंट के दूसरे सेट के लिए रोवर के जागने की उम्मीद है। चंद्र दिवस 22 अगस्त को शुरू हुआ और हमारी लैंडिंग लगभग दूसरे दिन के अंत में हुई थी। वहां से विक्रम और प्रग्यान दोनों ने हमारी उम्मीदों से बढ़कर असाधारन प्रदर्शन किया है। मिशन के सभी उद्देश्य पूरे हो गए हैं। चंद्रमा पर अपने छोटे से जीवन में प्रग्यान ने 2 सितमबर तक 100 मीटर से अधिक की आत्रा पूरी कर ली थी। वीर मुथूविल ने बताया अगर हम विशेश रूप से रोवर को देखें तो हम केवल 10 दिनों में 100 मीटर से अधिक की दूरी तैकरने में काम्याब रहे। वहीं कई अन्य मिशन जो लंबे समय तक चले यहां तक की 6 महीने तक केवल 100 से 120 मीटर की दूरी ही तैकर पाए। चंद्रायान 3 मिशन चंद्रायान 2 का ही अगला चरण है जिसने चंद्रमा की सता पर उतर कर वैग्यानिक परीक्षन किये। मिशन ने 14 जुलाई को दोपहर 2 बच के 35 मिनट बजे श्री हरिकोटा केंद्रा से उडान भरी थी और योजना के अनुसार 23 अगस्त को चंद्रमा पर उतरा था। इस मिशन से भारत, अमेरिका, रूस और चीन के बाद चंद्रमा पर सौफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का चौथा देश बन गया। इसके साथ ही चांद के दक्षनी ध्रूप पर उतरने वाला भारत पहला देश बन गया। आपको यह वीडियो कैसा लगा इसे कमेंज में जरूर बताएं। अगर आपके कोई सवाल हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।